तो चलिए अब हम इस चैप्टर का पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम Three Dimensional स्पेस के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। इस टॉपिक के लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स कुछ इस प्रकार हैं। इसमें हम सबसे पहले coordinate axis and coordinate plane के बारे में सीखेंगे। After that three dimensional space में किसी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स कैसे फाइंड करते हैं, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो चलिए अब हम इस टॉपिक का पहला कंसेप्ट स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम coordinate axis and coordinate plane के बारे में सीखेंगे। यदि हम टू डायमेंशनल स्पेस की बात करें तो इसमें हम एक प्लेन में एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेते थे, जिसे हम एक्स एक्सिस कहते हैं, एंड एक वर्टिकल लाइन लेते थे, जिसे हम वाई एक्सिस कहते हैं, जहां इन दोनों लाइंस का इंटरसेक्टिंग पॉइंट ओरिजिन होता है, जिसे हम टिपिकली ओ से रिप्रेजेंट करते हैं, एंड यह प्लेन एक्स वाई प्लेन कहलाता है। ये दोनों परपेंडिकुलर लाइंस और एक्सेस इस प्लेन को फोर पार्ट्स में डिवाइड करती हैं, जिन्हें हम क्वाड्रेंट्स कहते हैं। अब यदि हमें इस प्लेन में कोई पॉइंट P जिसके की कोऑर्डिनेट्स हैं x, y, इसको रिप्रेजेंट करना है तो हम कैसे करते थे? इसे रिप्रेजेंट करने के लिए हम सबसे पहले x एक्सिस के अलोंग x डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं। इसके बाद हम y एक्सिस के अलोंग y डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं। अब जो हमें पॉइंट मिला है वही पॉइंट P होगा, जिसके की कोऑर्डिनेट्स होंगे x, y। अब जो पॉइंट P के कोऑर्डिनेट्स हैं x, y, उनके साइन के अकॉर्डिंग हम ये बता सकते हैं कि पॉइंट P किस क्वाड्रेंट में होगा। यदि x एंड y दोनों ही पॉजिटिव हैं तो पॉइंट P फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, x नेगेटिव है एंड y पॉजिटिव है तो P सेकंड क्वाड्रेंट में होगा, x एंड y दोनों ही नेगेटिव हैं तो P थर्ड क्वाड्रेंट में होगा, एंड यदि x पॉजिटिव है और y नेगेटिव है तो जो पॉइंट P है वह फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा। अब यदि हम थ्री डायमेंशनल स्पेस की बात करें तो जिस प्रकार टू डायमेंशनल में एक प्लेन में दो परपेंडिकुलर लाइंस लेते थे, इसमें लाइन की जगह प्लेन यूज करेंगे। माना हमारे पास यह एक प्लेन है। अब यदि हम इस प्लेन के परपेंडिकुलर एक और प्लेन लें तो हम देख सकते हैं कि इनके इंटरसेक्शन से हमें एक लाइन मिलती है। अब यदि हम इन दोनों प्लेन्स के परपेंडिकुलर एक और प्लेन लें, तब हमें इस प्लेन एंड पहले वाले दोनों प्लेन्स के इंटरसेक्शन से हमें दो और लाइंस मिलती हैं, जो कि आपस में परपेंडिकुलर होने के साथ-साथ पहले से प्राप्त लाइन के भी परपेंडिकुलर होती हैं।
अब यहाँ हमें इन तीन परपेंडिकुलर प्लेन्स के इंटरसेक्शन से जो तीन परपेंडिकुलर लाइंस मिली हैं, उन्हें ही हम Three Dimensional स्पेस में Coordinate Axes कहते हैं। अर्थात यदि Three Dimensional स्पेस में हम तीन म्यूचुअली परपेंडिकुलर लाइंस ड्रॉ करें तो ये तीनों लाइंस Three Dimensional स्पेस के लिए Coordinate Axes का काम करती हैं। अब यहाँ देखें तो जिस प्रकार टू डायमेंशनल स्पेस में हम टिपिकली हॉरिजॉन्टल लाइन को x axis and vertical line को वाई एक्सिस लेते थे, तो यहाँ Three Dimensional स्पेस में हम इस लाइन को एक्स एक्सिस लेते हैं, इस लाइन को वाई एक्सिस लेते हैं एंड इस लाइन को हम जेड एक्सिस लेते हैं एंड इन तीनों लाइंस के इंटरसेक्शन पॉइंट को हम ओरिजिन लेते हैं। अब आप सभी को Coordinate Axes का यह नोटेशन याद रखना है, क्योंकि आगे पूरे चैप्टर में हम यही नोटेशन फॉलो करने वाले हैं। अब नेक्स्ट Coordinate Planes की बात करें तो इस प्लेन में हम देख सकते हैं कि इसमें x axis and y axis present है, सो इस प्लेन को एक्स वाई प्लेन कहते हैं। इसी प्रकार इस प्लेन में हम देख सकते हैं कि इसमें y axis and z axis present है, सो इसे हम वाई जेड प्लेन कहते हैं। इसी तरह यदि हम इस प्लेन में देखें तो इस प्लेन में x axis and z axis present है, तो इसलिए हम इसे एक्स जेड प्लेन कहते हैं। अब यदि हम यहाँ देखें तो ये तीनों perpendicular planes complete Three Dimensional space को एट पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, जिन्हें ऑक्टेंट्स कहते हैं, जिसमें इस ऑक्टेंट को एक्स और वाई जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसे फर्स्ट ऑक्टेंट भी कहते हैं। इस ऑक्टेंट को X dash O Y Z से रिप्रेजेंट करते हैं एंड इसे हम सेकंड ऑक्टेंट भी कहते हैं। इसी प्रकार यदि हम इस ऑक्टेंट की बात करें तो इसे X dash O Y dash Z से रिप्रेजेंट करते हैं एंड इसे हम थर्ड ऑक्टेंट भी कहते हैं। इसी प्रकार यदि हम इस ऑक्टेंट को देखें तो इसे हम X O Y dash Z octant से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसे फोर्थ ऑक्टेंट भी कहते हैं। इस ऑक्टेंट को X O Y Z dash से रिप्रेजेंट करते हैं एंड इसे फिफ्थ ऑक्टेंट कहते हैं। इसी प्रकार इसको X dash O Y Z dash से रिप्रेजेंट करते हैं एंड सिक्स्थ ऑक्टेंट कहते हैं एंड इस ऑक्टेंट को X dash O Y dash Z dash से रिप्रेजेंट करते हैं एंड इसे सेवंथ ऑक्टेंट कहते हैं। अब यदि हम लास्ट इस ऑक्टेंट की बात करें तो इसे X O Y dash Z dash से रिप्रेजेंट करते हैं एंड इसे एट्थ ऑक्टेंट कहते हैं।
इस कोऑर्डिनेट सिस्टम में ये जो तीनों लाइंस और एक्सेस हैं वो म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं, इसलिए इसे रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम भी कहते हैं, जिसमें सभी डिस्टेंस ओरिजिन से मेजर की जाती हैं, जिसमें यदि हम किसी एक्सेस पर एक डायरेक्शन में डिस्टेंस को पॉजिटिव लेते हैं तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में डिस्टेंस को नेगेटिव लेंगे। सो, इस कोऑर्डिनेट सिस्टम में एक्स एक्सिस पर इस डायरेक्शन में डिस्टेंस हम पॉजिटिव लेते हैं, तो इसलिए इस डायरेक्शन में डिस्टेंस को हम नेगेटिव लेंगे। इसी प्रकार यदि हम वाई एक्सिस की बात करें तो वाई एक्सिस में इस डायरेक्शन में डिस्टेंस पॉजिटिव लेते हैं, तो इसलिए इस डायरेक्शन में जो डिस्टेंस होगी वो नेगेटिव होगी। इसी तरह यदि हम जेड एक्सिस की बात करें सो इस डायरेक्शन में हम डिस्टेंस को पॉजिटिव लेते हैं, इसलिए इस डायरेक्शन में जो डिस्टेंस होगी उसे हम नेगेटिव लेते हैं। I hope आप सभी को Three Dimensional स्पेस में coordinate axis and coordinate planes का कंसेप्ट समझ में आ गया होगा।